सत्संग में जीव जितनी बार चल के आता है, हर बार उसके कर्म कटते हैं, हर बार कर्म बनते हैं। जन्मों जन्मों के जो पाप कर्म होते हैं, संचित कर्म जिन्हें कहा जाता है, जिनकी वजह से इंसान को अचानक दुखों का आना, बिजनेस का लॉस हो जाना, कोई बीमारियां आ जाना, घर परिवार में मुश्किलें खड़ी हो जाना, ये सब जन्मों जन्मों के संचित कर्म हैं। इन कर्मों से सत्संग में आने से ये कर्म कट जाते हैं, इन कर्मों से निजात मिल जाती है, कर्म बन जाते हैं। सत्संग सुनो, अमल करो तो आपका अगर जरा सा अच्छा होने वाला है, बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। बहुत बड़ा एक्सीडेंट होने वाला है, खरोंच में ही काम चल जाएगा। बिजनेस व्यापार में अड़चने पैदा हो रही हैं, वो दूर हो जाएंगी। आपको कहीं दिल नहीं लगता, गुस्सा आता, परेशानियां आती हैं, आत्मिक कमजोरी है वो दूर हो जाएगी और दिमाग की सोचने की शक्ति बढ़ जाएगी, will power बढ़ेगा, जिससे सफलता आपके कदम चूमने लगेगी। जिन्हें लोग अभाग्यशाली कहते हैं, निर्भागा, अभाग्यशाली, सत्संग में आके सुन के अमल करने से वो भाग्यशाली बन सकते हैं। मालिक उनके कर्म काट देते हैं। सो सत्संग में आओ, सुनो और अमल करो। एक होता आते हैं, सुनते हैं, अमल नहीं करते, फिर भी उनके कर्म कटते हैं। एक आते हैं, सुनते हैं, अमल करते हैं, कर्म कटते भी हैं और भाग्य बनते भी हैं, वो और भाग्यशाली बन जाता है। इसलिए भाई सत्संग सुन के अमल जरूर किया करो। जब तक आप अमल नहीं करते, मालिक की खुशियों से खाली रहते हैं, मालिक की दया में रहमत से दूर रहते हैं। इसलिए जैसे खाने पीने के सामान को रखने से खुशबू आ सकती है, पेट नहीं भरता, पेट तो उस सामान को खाने से भरता है, उसी तरह गुरुमंत्र नाम ले लिया, उसकी खुशबू से संत पीर फकीर जब नाम के समय दुआ करते हैं, जन्मों के वो पाप कर्म कटते हैं, लेकिन लगातार जाप करने से आने वाले भयानक कर्म भी कटते चले जाते हैं, पहाड़ राई में बदल जाता है। तो संतों का काम तो बताना है, आगे मानना ना मानना वो इंसान की मर्जी है जी।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।